हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं भुने चने की पंजीरी, जो कि खाने में तो स्वादिष्ट होगी ही, साथ ही साथ प्रोटीन और कैल्शियम से भरपूर है, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, जिसे आप सुबह शाम जब मर्ज़ी खा सकते हैं और अनहेल्दी स्नैक्स खाने से बच सकते हैं। सो let's start. जिसके लिए आपको चाहिए एक कटोरी भुना चना, बादाम, मखाने, किशमिश, ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग ऐड भी कर सकते हैं और इनमें से कम भी कर सकते हैं। अगर एक कटोरी आपने भुना चना लिया है तो आधी कटोरी आपको शक्कर की चाहिए। और घी अगर आपने लड्डू बनाने हैं तो आपको ज़्यादा घी की ज़रूरत है, और अगर पंजीरी बनानी है तो आप कम घी में भी इसको बना सकते हैं। चने और ड्राई फ्रूट्स को मैंने पहले ही रोस्ट करके रखा है। अब इनको हम मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लें। जब ये अच्छे से ग्राइंड हो जाए तो इसको एक बॉल में निकालिए। आप देखेंगे कि इसे हम बारीक भी पीस सकते हैं और थोड़ा मोटा भी रखना चाहे तो आप इसको रख सकते हैं। अब इसमें आप गुड़ और घी ऐड करेंगे। गुड़ और घी डालने के बाद आपकी पंजीरी ऐसी तैयार हो जाएगी। और अगर आप चाहते हैं कि आप इसके लड्डू बनाना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा मटेरियल अपने हाथ में लीजिए और इस तरह से उसको प्रेस करते हुए लड्डू बना लीजिए। छोटे या बड़े साइज़ के आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो देखिए, हमने पंजीरी भी बना ली है और स्वादिष्ट लड्डू भी रेडी हैं। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि पंजीरी कैसी लगी।